इस वीडियो में हम लोग करने जा रहे हैं प्रश्नों को Human Liver के ऊपर। Human Liver, मानव यकृत। मानव यकृत एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑर्गन है ह्यूमन बॉडी के अंदर और काफ़ी सारे प्रश्न जो है liver से संबंधित पूछे जाते हैं। तो मैंने सोचा चलो एक सेपरेट हम लोग वीडियो ही कर लेते हैं जिसमें केवल liver से संबंधित प्रश्न होंगे। तो तीस सवाल, तीस नहीं इकतीस सवाल है टोटल। इकतीस सवाल हम लोग करने जा रहे हैं liver के ऊपर, केवल liver के ऊपर। और ये सारे सवाल जो है हिंदी और इंग्लिश दोनों में है, यानी कि बाईलिंगुअल है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में है। हर उस एग्जाम के लिए यूजफुल है जिनमें भी जनरल साइंस से सवाल पूछे जाते हैं, जिनमें भी बायो से प्रश्न पूछे जाते हैं, और सारे के सारे सवाल जो है वन लाइनर के फॉर्म में है। तो ये तीस सवाल, सारे सवाल याद रखिए, ध्यान से देखिए। ज़्यादा चांस है liver के ऊपर अगर प्रश्न आया तो इन्हीं में से कोई एक टकरा जाएगा, तो हर सवाल आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस को करना। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? ह्यूमन बॉडी के अंदर लार्जेस्ट ग्लैंड कौन है? यह है liver. Liver लार्जेस्ट ग्लैंड है ह्यूमन बॉडी के अंदर, और सेकेंड लार्जेस्ट है पैनक्रियाज, अग्नाशय। सेकेंड लार्जेस्ट ग्लैंड है पैनक्रियाज, अग्नाशय। यकृत की उत्पत्ति किस जनन स्तर से है, किस जर्म लेयर से liver ओरिजिनेट हुआ है? तो liver ओरिजिनेट हुआ है एंडोडर्म से। एंडोडर्म बोले तो अंतःजनन स्तर। तीन जनन स्तर होते हैं, अंतःजनन स्तर, मध्य जनन स्तर और बाह्य जनन स्तर। तो अंतःजनन स्तर से यकृत की उत्पत्ति होती है। मानव liver का भार लगभग कितना होता है? मानव liver का भार का रेंज ये है 1.2 से 1.5 केजी। एनसीईआरटी में ये डेटा है, किसी और बुक में हो सकता है कोई और ही डेटा हो, बट इसी के आसपास रेंज होगा, लेकिन एनसीईआरटी में ये डेटा है तो ये आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पुरुष के अंदर liver का जो भार है वो अधिक होता है महिलाओं की तुलना में, यानी आप बोल सकते हो 1.2 केजी महिलाओं के अंदर लगभग और 1.5 केजी पुरुष के अंदर लगभग liver का भार। यकृत से जुड़ी एक छोटी बैग जैसी संरचना को क्या कहा जाता है? यकृत से जुड़ी एक बैग जैसी संरचना, इसकी बात की जा रही है, इसकी बात की जा रही है तो यह है गॉल ब्लैडर, पित्ताशय। पित्ताशय में क्या संचित होता है? पित्ताशय में क्या संचित होता है? बाइल संचित होता है। बाइल बोल दो या फिर बाइल जूस बोल दो, पित्त बोल दो या पित्त रस बोल दो। तो बाइल बनाया liver ने है, बट ये स्टोर होता है जाकर के अस्थायी रूप से गॉल ब्लैडर के अंदर। यकृत के स्राव को क्या कहा जाता है? यकृत के स्राव को पित्त कहा जाता है। यही पित्त है जो इस गॉल ब्लैडर में, पित्ताशय में जाकर के संचित होता है। पित्त रस का पीएच क्या है? पित्त रस का पीएच रेंज ये है 7.7 से 8, ये रेंज है, क्षारीय प्रकृति का है। पित्त रस में कितने एंजाइम पाए जाते हैं? पित्त रस में एक भी एंजाइम नहीं होता है। पित्त रस में यानी कि बाइल में, बाइल जूस में कोई एंजाइम नहीं होता है, ये चीज़ ध्यान में रखिए। यकृत द्वारा प्रतिदिन औसतन कितना पित्त का स्राव किया जाता है? पर डे liver के द्वारा इतना बाइल प्रोड्यूस किया जाता है। पित्त का मुख्य कार्य क्या है? पित्त का मुख्य कार्य होता है वसा का पायसीकरण करना। वसा का पायसीकरण करना मतलब वसा के जो बड़े ग्लोब्यूल्स होते हैं या फिर बोल दो जो बड़े ड्रॉप्स होते हैं, इन्हें छोटे छोटे ड्रॉप्स में तोड़ना, इन्हें छोटे छोटे ड्रॉप्स में तोड़ना, ठीक है। तो ये फैट है, ये सारे भी क्या है, फैट्स हैं, ये बड़े ड्रॉप, ये छोटे ड्रॉप, इसी को बोलते हैं पायसीकरण करना, इमल्सिफिकेशन करना। बाइल का मुख्य घटक क्या है? बाइल का मुख्य घटक यानी बाइल में क्या सब होते हैं? तो जल होते हैं, जल होता है, लवण होते हैं, वर्णक होते हैं, सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट का फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, ये सोडियम बाइकार्बोनेट, ये सारे प्रेजेंट होते हैं। वर्णक में बिलीरुबिन, बिलीवर्डिन, ये सब होते हैं। पित्तरस में कौन से वर्णक पाए जाते हैं? पित्तरस में बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन, इन्हीं वर्णकों के कारण मल का रंग पीला होता है। ये चीज़ भी ध्यान में रखना है। बिलीरुबिन, बिलीवर्डिन, ये वर्णक आपको ध्यान में रखने हैं और इनके कारण मल का रंग पीला होता है। पित्तरस में कौन से लवण होते हैं जो वसा का पायसीकरण करते हैं? सोडियम ग्लाइकोलेट और सोडियम टोरोकोलेट। यहाँ देखो इमल्सिफिकेशन दिखलाया गया है। ये फैट का देखो एक बड़ा सा ग्लोब्यूल है, बाइल सॉल्ट ने क्या किया, छोटे छोटे ग्लोब्यूल्स में तोड़ दिया। देखो ये भी, ये सारे भी फैट्स ही हैं, ऐसा मत समझना कि डाइजेशन हो गया, डाइजेशन नहीं है ये। ये एक बड़ा ग्लोब्यूल है और यहाँ फैट के देखो छोटे छोटे ड्रॉप्स बन गए। किया किसने? बाइल सॉल्ट। ये जो बाइल सॉल्ट है यहाँ पर सोडियम ग्लाइकोलेट, सोडियम टोरोकोलेट, तो इन दोनों ने कर दिया इमल्सीफाई, इसी को बोलते हैं इमल्सिफिकेशन। ये जरूरी है क्योंकि जो लाइपेज एंजाइम होता है वो एंजाइम इस बड़े ग्लोब्यूल पे काम नहीं कर पाता है सही से। लाइपेज के बारे में आपने पढ़ा है ना कि लाइपेज फैट को फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में तोड़ता है। तो जब ये फैट के बड़े ग्लोब्यूल्स होते हैं तब वो काम नहीं कर पाता है, नहीं तोड़ पाता है उसको। जब ये इमल्सीफाई हो जाता है, फैट्स के छोटे छोटे ड्रॉप्स बनते हैं, तब जाकर के लाइपेज इसे आसानी से फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में तोड़ देगा। यकृत में पाया जाने वाला ग्लिसन्स कैप्सूल एक संयोजी उत्तक है, किसका एक अद्वितीय गुण है? ग्लिसन्स कैप्सूल, ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। देखिए liver के पास जो है दो लोब्स हैं, राइट लोब, राइट लोब और लेफ्ट लोब। ये दो लोब्स आपको दिखलाए गए हैं, एक यहाँ पर एक यहाँ पर। कुछ किताबों में चार लोब्स लिखे हुए हैं, वो भी सही है, ठीक है, वो भी सही है, बट एनसीईआरटी में दो लोब्स दे रखे हैं, चार लोब्स भी सही है, मैं गलत नहीं बोल रहा हूँ, ये चीज़ ध्यान में रखना। एनसीईआरटी में जो दो बड़े लोब्स हैं ना, केवल उन्हीं को काउंट किया है, तो आप दो लोब ही ध्यान में रखो, बाई लोब आप बोल सकते हो liver को। तो एक लोब यहाँ है, एक लोब यहाँ है, यही मेन दो लोब्स हैं जो बड़े हैं थोड़े, और इन्हीं के बारे में एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। ये बने होते हैं लोब्यूल्स से, यानी इनमें बहुत सारे होते हैं लोब्यूल्स।
इस लोब्यूल्स को कवर करने वाला संयोजी उत्तक होता है जिसे कहा जाता है ग्लिसन्स कैप्सूल। ग्लिसन्स कैप्सूल, ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा, ग्लिसन्स कैप्सूल, बट ये मिलेगा केवल स्तनधारियों में। तो स्तनधारियों के अंदर यूनिक फीचर है, जैसे हम लोग बोलते हैं ना ईयर पिन्ना, ईयर पिन्ना केवल स्तनधारी का फीचर है। ब्रेन के अंदर कॉर्पस कैलोसम केवल स्तनधारी के अंदर, ऐसे ही ग्लिसन्स कैप्सूल liver के अंदर केवल मैमल्स के अंदर। ग्लिसन्स कैप्सूल क्या है? तो जो लोब्स होते हैं वो लोब्स बने होते हैं बहुत सारे लोब्यूल्स से, और उस लोब्यूल्स को कवर करने वाला कनेक्टिव टिश्यू है ग्लिसन्स कैप्सूल। यकृत की कोशिकाओं को क्या कहा जाता है? यकृत की कोशिकाओं को हिपैटिक कोशिका कहा जाता है। हिपैटिक सेल बोल दो या फिर हिपैटोसाइट बोल दो, तो हिपैटिक सेल बोल दो या फिर हिपैटोसाइट बोल दो। liver की सेल है मतलब हिपैटोसाइट है। कुफर कोशिकाएं कहाँ पाई जाती है? जैसे यहाँ देखो कुफर कोशिकाएं, ये भी liver के सेल्स हैं, मतलब ये जो हिपैटो हिपैटिक सेल्स हैं ना, या, या फिर ये जो हिपैटोसाइट है, इन्हीं का एक बोल सकते हो कि स्पेशल नाम है। कुछ खास प्रकार के हिपैटिक सेल्स होते हैं, हिपैटोसाइट्स हैं, जिन्हें हम लोग बोलते हैं कुफर सेल्स। कुफर कोशिकाएं क्या करती है ये कोशिकाएं? जो जो ओल्ड आरबीसी है, डब्ल्यूबीसी है या फिर कोई बैक्टीरिया है, इसे ये नष्ट करती है, यानी फैगोसाइटिक है नेचर में कुपर सेल्स। अमोनिया के निर्माण के लिए अमीनो अम्ल का अमीनो हरण कहाँ पर होता है? ये एक अमीनो एसिड का बेसिक स्ट्रक्चर है, ये आर है, वेरिएंट ग्रुप यानी यही आर है जो बार बार चेंज होगा, अमीनो एसिड का नाम चेंज हो जाएगा। बाकी कोई सा भी अमीनो एसिड उठा लो, वहां पर आपको एक अमीनो ग्रुप दिखता है, एक कार्बोक्सिलिक ग्रुप दिखता है और एक हाइड्रोजन दिखता है। ये तीन तो मस्ट है, आपको हर एक अमीनो एसिड के अंदर ये तीन चीज़ें जो हैं आपको जरूर मिल जाएंगे। ये आर बार बार चेंज होगा तो नाम चेंज हो जाएगा अमीनो एसिड का। अब इस अमीनो एसिड से इस अमीनो ग्रुप को हटा दो तो इसी प्रक्रिया को कहा जाता है डी एमिनेशन। डी एमिनेशन तो अमीनो एसिड से अमीनो एसिड से अमोनिया का निर्माण, यहाँ से अगर हम एन एच टू को हटाएंगे तो एक हाइड्रोजन को एक्सेप्ट करके या फिर बोल दो एक प्रोटॉन को एक्सेप्ट करके एन एच थ्री बन जाएगा, तो ये है अमोनिया। तो अमीनो एसिड से इस अमीनो ग्रुप को हटाना कहलाता है डी एमिनेशन। कहाँ पे होता है? liver में होता है। इस अमोनिया को कन्वर्ट किया जाएगा यूरिया में, इस अमोनिया को कन्वर्ट किया जाएगा यूरिया में, यूरिया साइकिल के अंदर। तो किस प्रक्रिया द्वारा अमोनिया को यूरिया में बदला जाता है? यूरिया चक्र या फिर बोल दो ऑर्निथिन चक्र के द्वारा। यूरिया चक्र कहाँ पर होता है? डी एमिनेशन भी liver के अंदर, यूरिया चक्र भी liver के अंदर। liver द्वारा किस प्राकृतिक रक्त प्रतिस्कंदन का निर्माण किया जाता है? हिपैरिन, liver के द्वारा हिपैरिन बनाया जाता है। किस प्रकार के विटामिन को यकृत संचित करता है? जो वसा में घुलनशील होते हैं। वसा में घुलनशील विटामिन को, जैसे कि विटामिन ए, डी, ई, के, ये ध्यान में रखिएगा, ये वसा में घुलनशील विटामिन है। विटामिन बी और विटामिन सी, ये दोनों विटामिन जो है ये जल में घुलनशील है।
मानव शरीर में जंतु स्टार्च किसे कहा जाता है? आपने पढ़ा होगा कि जो एक्स्ट्रा ग्लूकोज होता है हमारे ब्लड में, इसे ग्लाइकोजन में कन्वर्ट कर दिया जाता है और इसको कन्वर्ट करने वाला जो हार्मोन होता है वो है इंसुलिन। इंसुलिन बीटा सेल का हार्मोन इंसुलिन। पैनक्रियाज के अंदर आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस की कोशिका है बीटा सेल, जो बनाती है इंसुलिन हार्मोन। तो इस ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करता है इंसुलिन। इसी ग्लाइकोजन को कहा जाता है एनिमल स्टार्च। एनिमल स्टार्च। पौधों के अंदर भोजन संचित होता है स्टार्च के रूप में, एनिमल के अंदर होता है ग्लाइकोजन के रूप में, इसीलिए इसे एनिमल स्टार्च कहा जाता है। ग्लाइकोजन। ग्लाइकोजन कहाँ संचित होता है? liver और पेशी में। ये जो ग्लाइकोजन बना कहाँ जाकर के संचित होगा? liver में और पेशी में। liver द्वारा बनाए गए प्रोटीन कौन से हैं जो रक्त स्कंदन के लिए अनिवार्य है? आप जानते हो ब्लड के अंदर जो प्लाज्मा प्रोटीन्स होते हैं वो चार प्रकार के होते हैं, एल्ब्यूमिन, ग्लोब्यूलिन, प्रोथ्रोम्बिन और फिब्रिनोजेन। इसमें जो प्रोथ्रोम्बिन है और फिब्रिनोजेन होते हैं ये ब्लड क्लोटिंग करवाते हैं, रक्त का थक्का बनाते हैं। तो इन प्रोटीन्स का निर्माण liver के द्वारा किया जाता है। साथ में जो एल्ब्यूमिन है, एल्ब्यूमिन है और ग्लोब्यूलिन है, इन दोनों प्रोटीन्स का निर्माण भी liver के द्वारा किया जाता है। यानी जो भी प्लाज्मा प्रोटीन्स हैं वो liver के द्वारा बनाया जाता है, आप याद रख सकते हो। सिस्टिक नलिका यानी कि सिस्टिक डक्ट कहाँ से पित्त लेकर आती है? पित्त बना कहाँ था? liver में। liver में बाइल बना, ये बाइल जाकर के स्टोर होगा गॉल ब्लैडर में। गॉल ब्लैडर में इस बाइल को लेकर के कौन जाती है? Hepatic duct. हिपैटिक, देखो हिपैटोसाइट, हिपैटिक, हिपैटो, ये सारे अगर आप वर्ड सुनो ना तो समझ आना कि liver से संबंधित है। तो हिपैटिक डक्ट यानी कि liver में ये नलिका है, liver में ये नलिका है, liver की ये नलिका है, liver की ये डक्ट है, इसलिए हिपैटिक डक्ट है। फिर गॉल ब्लैडर से ये बाइल बाहर निकलेगा, गॉल ब्लैडर से ये बाइल जो है बाहर निकलेगा। अब गॉल ब्लैडर का डक्ट जो है इसका नाम है सिस्टिक डक्ट। सिस्टिक डक्ट। तो सिस्टिक डक्ट जो है कहाँ से बाइल लेकर के आती है? गॉल ब्लैडर से, गॉल ब्लैडर से। तो पित्ताशय हमारा यहाँ पर आंसर हो जाएगा। अब देखो ऐसा नहीं है कि liver के अंदर एक ही हिपैटिक डक्ट है, कई सारे हिपैटिक डक्ट्स हैं और वो सारे हिपैटिक डक्ट्स मिलकर के एक बड़ा हिपैटिक डक्ट बनाते हैं, उसे कहा जाता है कॉमन हिपैटिक डक्ट। तो ये जो सिस्टिक डक्ट है ना, इसी में आकर के मिल जाती है common hepatic duct, common hepatic duct. अब हम इसे बोलेंगे, इसके आगे बोलेंगे common bile duct, common bile duct मतलब सिस्टिक डक्ट और कॉमन हिपैटिक डक्ट मिलने के बाद हम उसे नाम देंगे कॉमन बाइल डक्ट। जैसे हम लोग बोलते हैं ना अलकनंदा और भागीरथी जब मिल जाती है तब हम उसे बोलते हैं गंगा। तो कुछ ऐसा ही समझ लो कि एक अलकनंदा है, एक भागीरथी है और फिर ये गंगा है, कॉमन बाइल डक्ट। इस प्रकार से आप रिलेट कर सकते हो। तो छोटी आंत के अंदर आपने पढ़ा डेओडनम, ठीक है, डेओडनम। छोटी आंत के अंदर आपने पढ़ा डेओडनम जो कि शी शेप्ड की होती है। इसमें देखो क्या होता है, ये कॉमन बाइल डक्ट है और इधर से आती है पैनक्रियाटिक डक्ट, इधर से आती है पैनक्रियाटिक डक्ट, यह है पैनक्रियाटिक डक्ट, पैनक्रियाटिक डक्ट और यह है कॉमन बाइल डक्ट। ये आपस में आकर के ज्वाइन हो जाते हैं। मतलब यहाँ पर भी आप कॉन्सेप्ट लगा सकते हो ये वाला कि ये अलकनंदा, ये भागीरथी मिल करके गंगा नदी बनाती है। ऐसे आप यहाँ पर समझ जाओ कि कॉमन बाइल डक्ट और पैनक्रियाटिक डक्ट मिल करके बनाती है हिपैटोपैनक्रियाटिक डक्ट, हिपैटोपैनक्रियाटिक डक्ट। और पैनक्रियाटिक डक्ट से पैनक्रियाटिक जूस आएगा और कॉमन बाइल डक्ट से बाइल आएगा और ये सारे जा करके निकल जाएंगे कहाँ पर, इस ड्यूोडेनम में। ये ड्यूोडेनम है, छोटी आंत की ये एक पार्ट है ड्यूोडेनम। और बाकी ये इंटेस्टाइन के पास तो अपना जूस होता ही है, इसीलिए हम बोलते हैं कि ड्यूोडेनम के अंदर सबसे ज़्यादा डाइजेशन होता है, क्योंकि कॉमन बाइल डक्ट बाइल लेकर के आती है, पैनक्रियाटिक डक्ट पैनक्रियाटिक जूस लेकर के आती है, फिर ये दोनों डक्ट्स आपस में मिल जाते हैं और कहलाते हैं हिपैटोपैनक्रियाटिक डक्ट, और ये जाकर के सारे निकलते हैं कहाँ, ड्यूोडेनम में। सिस्टिक नलिका और हिपैटिक नलिका एक साथ मिलकर क्या बनाते हैं, सामान्य बाइल डक्ट। ये सिस्टिक डक्ट, सिस्टिक डक्ट और ये कॉमन हिपैटिक डक्ट एक साथ मिलकर के बनाते हैं कॉमन बाइल डक्ट। सामान्य बाइल डक्ट यानी कि कॉमन बाइल डक्ट और अग्नाशय नलिका यानी कि पैनक्रियाटिक डक्ट एक साथ मिलकर किस नलिका का निर्माण करते हैं, यकृत अग्नाशय नलिका यानी कि हिपैटोपैनक्रियाटिक डक्ट। हेपेटाइटिस या पीलिया से कौन सा अंग प्रभावित होता है? हेपेटाइटिस या पीलिया से प्रभावित होता है यकृत। और यकृत में आप जानते ही हो कि स्किन का जो कलर है, स्किन का जो कलर है ये येलो हो जाता है। स्किन का कलर येलो हो जाता है क्योंकि ब्लड में, ब्लड में बिलीरुबिन का लेवल हाई हो जाता है। ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, स्किन का कलर येलो क्यों होता है, क्योंकि ब्लड में बिलीरुबिन का जो लेवल है वो हाई हो जाता है। यकृत से संबंधित यौन संचारित बीमारी कौन सी है? हेपेटाइटिस बी है। Hepatitis A, B, C, D कई प्रकार के होते हैं। जो हेपेटाइटिस बी है ये सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज है। यकृत से संबंधित अध्ययन को क्या कहा जाता है? हिपैटोलॉजी कहा जाता है। यकृत से संबंधित अध्ययन को हिपैटोलॉजी कहा जाता है, हिपैटोलॉजी। तो ये सारे प्रश्न थे liver के ऊपर, थर्टी वन, थर्टी वन क्वेश्चंस। ये सारे प्रश्न ध्यान में रखिए, इंपॉर्टेंट ये सारे प्रश्न हैं। liver से संबंधित अगर प्रश्न पूछा जाता है तो ये मानकर चलिए इसी में से कोई एक सवाल टकरा जाएगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.